नमस्कार, मैं हूं जैनिश मसीह और आपका स्वागत है Public Asia News में। israel पर hamas के आतंकियों द्वारा किए गए हमलों में मौतों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है। वहीं israel की तरफ से गाजा पट्टी पर आतंकियों के खिलाफ की गई कार्यवाही का असर भी दिखने लगा है। दोनों तरफ से अब तक इस लड़ाई में 1100 से अधिक लोगों की मौतें हो चुकी हैं, 1900 से अधिक लोग घायल हुए हैं। सूत्रों के अनुसार israel में 700 से अधिक लोगों के मारे जाने की खबर है। वहीं दूसरी ओर israel के जवाबी हमले के बाद गाजा पट्टी में 450 से अधिक की मौत हुई है और 2300 से अधिक घायल हुए हैं। शनिवार की सुबह hamas द्वारा किए गए israel पर अचानक हमले से संघर्ष जारी है। इन हमलों में अभी तक 1000 से अधिक लोगों की मौत हो चुकी है। इस बीच न्यूयॉर्क में यूनाइटेड नेशंस में israel के परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव गिलाद एर्दान ने कहा कि यह israel का 9-11 है। साथ ही यूएन पर निशाना साधते हुए उन्होंने कहा कि जब israel की बात आती है तब यूएन की याददाश्त बहुत कमजोर हो जाती है। जिस आतंक को हम जल्दी से खत्म करते हैं वह एक साइड नोट बनकर रह जाता है। हालांकि इस बार ऐसा नहीं होगा। आतंकी संगठन hamas ने गाजा से शनिवार की सुबह अचानक इजरायली शहरों पर कम से कम 3000 भयंकर रॉकेट्स छोड़ दिए थे। साथ ही hamas के बंदूकधारी इजरायली शहरों में भी घुस गए और कुछ सैन्य वाहनों पर कब्जा कर हमले किए। कई इजरायली सैनिकों को बंधक भी बना लिया गया। इस पर israel ने भी जवाबी हमला किया। फिलहाल दोनों के बीच यह संघर्ष जारी है। रविवार को सैकड़ों इजरायली अपने लापता परिवार के सदस्यों के बारे में जानकारी लेने के लिए एक केंद्रीय पुलिस स्टेशन पर इकट्ठा हुए। इजरायली सरकार के अनुसार गाजा में hamas के आतंकवादियों द्वारा 100 से अधिक लोगों को पकड़ लिया गया है और बंधक बना लिया गया है। हालांकि लापता लोगों की ठीक-ठीक संख्या क्या है वह अभी तक स्पष्ट नहीं हो पाई है। देश दुनिया की ऐसी ही तमाम खबरों के लिए देखते रहें Public Asia News और हमारे चैनल को भी Subscribe करें। धन्यवाद।